मंजिल ने कहा हौसलों से तेरे बस की बात नहीं, मंजिल ने कहा हौसलों से तेरे बस की बात नहीं। हौसलों ने मंजिल की आंखों में आंखें डालकर कहा चल झूठी तेरी इतनी औकात नहीं, तेरी इतनी औकात नहीं। अगर बच्चों आपने किसी चीज को पाने का ठान लिया है, हौसला कर लिया है और उसके पीछे आप कड़ी मेहनत करते हो तो उसको पाने से आपको दुनिया की कोई भी ताकत नहीं रोक सकती है। जरूरी है तो केवल और केवल कठिन परिश्रम और दृढ़ संकल्प की, और उस चीज में बिल्कुल आप सफलता प्राप्त करने वाले हो। तो इसी मोटिवेशनल लाइंस के साथ मैं टकेश्वर साहू एक बार फिर से आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Abhipsa Education For Excellence के इस ऑनलाइन क्लासेस पर। तो बच्चों आज तो भैया चार तारीख और आज आपका था english का पेपर, और मुझे पता है कि जो अभीप्सा के स्टूडेंट होते हैं वो english में तो है टॉपर। english में क्या, उनका सभी सब्जेक्ट जो है एकदम स्ट्रांग है, सभी सब्जेक्ट में उनके अच्छे नंबर आते हैं। आपका जो english का पेपर है वो कैसे गया है बच्चों, वो बिल्कुल आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर मुझे बताना है। अब वह घड़ी आ चुकी है जब आपको करना है गणित paper ki tayari, क्योंकि अगला जो पेपर आपका होने वाला है दस तारीख को, वो कौन सा होने वाला है सर? गणित का पेपर होने वाला है। कौन सा बच्चों? गणित का पेपर होने वाला है। अगर मैं अपना दिमाग लगाऊं तो बच्चों चार से पांच दिन आपके पास अब परीक्षा के gap days बच जाते हैं। तो सर हम इस परीक्षा के gap days में क्या पढ़ें, क्या छोड़ें, कहां से पढ़ें, कितना पढ़ें, किसको छोड़ें, बहुत सारी जो कंफ्यूजन है आपके दिमाग में चलने वाली है। तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि आप इन सारे कंफ्यूजन को अपने दिमाग से निकाल फेंको, एकदम टेंशन फ्री हो जाओ, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए यूट्यूब पर फिर से एक नया सीरीज लॉन्च किया हुआ हूं जिसका नाम है अंतिम प्रहार। क्या बच्चों? अंतिम प्रहार है। जैसे कि मैंने मिशन 2023 में जब क्लास स्टार्ट करवाया था, स्ट्रेटजी वाला क्लास में आपको बताया था कि आप एक परीक्षार्थी नहीं हो, अपने आप को एक योद्धा मानकर चलना है, अपने आप को एक योद्धा मानकर चलना है और आपको परीक्षा के खिलाफ क्या करना है बच्चों, युद्ध लड़ना है। तो परीक्षा के खोपड़ी में हम करने वाले हैं छेद, परीक्षा को हम आज हराने वाले हैं, परीक्षा पर आज हम अंतिम प्रहार करने वाले हैं, बिल्कुल अंतिम प्रहार करने वाले हैं, क्योंकि अब चार से पांच दिन में हम परीक्षा की खोपड़ी में बिल्कुल छेद कर देने वाले हैं। अब देखिए, वैसे तो मैंने मिशन 2023 के अंतर्गत चैप्टर नंबर एक से चैप्टर नंबर 16 तक पूरा क्विक रिवीजन करा दिया, पीवाईक्यूज करा दिया, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को करा दिया है, लेकिन वहां पर आपको पूरे प्लेलिस्ट में 50 के 50 वीडियो मिल जाएंगे। उसको देखना तो किसी भी तरह से पॉसिबल नहीं है परीक्षा के इन gap days में। तो सर क्या पढ़े, कहां से पढ़े, कितना पढ़े, कैसे पढ़े, इन सारी चीजों का बात आज हम करने वाले, एकदम विस्तार से बात करने वाले हैं। तो बच्चों आ जाइए, मेरे साथ जुड़ जाइए और आज की इस क्लास को हम बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों परीक्षा की अंतिम प्रहार का ये पहला वीडियो होने वाला है, जहां पर मैं आप सभी लोगों को आज की इस क्लास में मैं क्या करूंगा, जो परीक्षा के gap days आपके बचे हुए हैं, चार से पांच दिन बचे हुए हैं, उसमें क्या पढ़ें, कहां से पढ़ें, कितना पढ़ें, इन सारी चीजों का आज हम प्लानिंग करने वाले हैं, स्ट्रेटजी बनाने वाले हैं। तो आज की इस क्लास में हम परीक्षा के अंतिम प्रहार पर आज हम पढ़ने वाले हैं, परीक्षा की अंतिम रणनीति बनाने वाले हैं कि कैसे हम तैयारी करेंगे, कितना पढ़ेंगे, कहां से पढ़ेंगे, सारी चीजों के बारे में एकदम डिटेलिंग से बात करने वाले हैं। अगर बच्चों मैं अगर अपना गणित वाला दिमाग लगाऊं तो आज आपका है चार तारीख, क्या है चार तारीख, और आपने आज एग्जाम दिलाकर आया हुआ है, कौन सा english का पेपर दिलाकर आया हुआ है। बिल्कुल आप थोड़ा सा थक गए होंगे, थोड़ा सा आप बिल्कुल आप आराम कर लो, थोड़ा सा अपने फैमिली वाले से बात कर लो, बिल्कुल फैमिली वाले से तो बात करना चाहिए, दोस्तों से मिल लो, और थोड़ा बहुत बिल्कुल आप मोबाइल भी चला सकते हो, इंस्टाग्राम में रील्स भी देख सकते हो, लेकिन थोड़ा ही, ठीक है, माइंड को एकदम फ्रेश करने के लिए, ठीक है बच्चों। चलो चार तारीख है आपका, ठीक है, आप इस क्लास में आप क्या कर रहे हो, स्ट्रेटजी पढ़ रहे हो। मैंने आपका प्लानिंग बता दिया, मेरा प्लानिंग क्या है कि आज मैं आपको स्ट्रेटजी बता रहा हूं परीक्षा के gap days के, लेकिन आपको क्या करना है, आपको कम से कम आज के डेट में चार तारीख को कम से कम दो घंटे पढ़ना है। सर उन दो घंटे में क्या पढ़ेंगे, इसके बारे में मैं इस वीडियो के सबसे लास्ट में बताने वाला हूं, ठीक है। अब देखिए बच्चों, चार तारीख है english का पेपर, मेरा जो काम होने वाला है आज आपको एकदम स्ट्रेटेजी बताना, आपका टाइम टेबल सेट करना है, आपका काम क्या होगा आज के इस वीडियो में हम सबसे लास्ट में समझने वाले हैं। अब देखिए दस तारीख को, दस तारीख को आपका कौन सा एग्जाम है सर, गणित का पेपर है। कौन सा गणित का पेपर है। तो अगर बच्चों मैं अपना दिमाग लगाऊं, गणित का दिमाग लगाऊं, तो आपके पास कितने दिन शेष बच जाते हैं सर, पांच तारीख, छह तारीख, सात तारीख, आठ तारीख और ये नौ तारीख, इतने हमारे पास शेष दिन बच जाते हैं। अब देखो बच्चों, एक दो तीन चार पांच, पांच दिन आपके पास शेष बच जाते हैं। अब देखो, अब यहां पर ना एक काम करो, ये नौ तारीख को आप निकाल दो। सर नौ तारीख को क्यों निकालेंगे, दस को पेपर है तो नौ को तो पढ़ना ही, बिल्कुल पढ़ने से आपको रोका कौन है, बिल्कुल पढ़ना है, लेकिन इंपॉर्टेंस ये है कि पढ़ना क्या है। पढ़ तो सभी बच्चे रहे हैं, लेकिन पढ़ना क्या है ये इंपॉर्टेंस है। तो परीक्षा के एक दिन पहले दस तारीख को है आपका Maths का पेपर, तो परीक्षा के एक दिन पहले बच्चों आपको यानी कि नौ तारीख को करना है रिवीजन। क्या करना है, रिवीजन करना है। परीक्षा के इन gap days में आपने जितना भी पढ़ा होगा उसका सबसे पहले नौ तारीख को सुबह उठकर आप रिवीजन स्टार्ट करेंगे। सोलह चैप्टर में अगर आपने दस चैप्टर पढ़ा, बारह चैप्टर पढ़ा, चौदह चैप्टर पढ़ा या फिर सोलह का सोलह चैप्टर पढ़ा, तो सबसे पहले आप करेंगे रिवीजन करेंगे नौ तारीख को, क्योंकि रिवीजन मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है बच्चों। अगर आपने कितना भी पढ़ा है, अगर रिवीजन नहीं किया है तो उस पढ़े हुए का कोई मतलब नहीं रह जाएगा। तो एक बार पहले आपको रिवीजन करना है और समय बच जाएगा तो आगे आपको क्या करना, जो चैप्टर बच जाएंगे, जो क्वेश्चन बच जाएंगे एक्स्ट्रा में उसको पढ़ना है। लेकिन नौ तारीख को बिल्कुल आपको रिवीजन में समय देना। बिल्कुल सर, हम रिवीजन में समय दे देंगे। तो अगर हम और एकदम डीप से बात करेंगे, अगर मैं और एकदम डीप से बात करूं तो बच्चों यहां पर आपको क्या दिखेगा कि सर हमारे पास ना यहां पर केवल और केवल चार दिन शेष बच जाते हैं, केवल और केवल चार दिन शेष बच जाते हैं, पांच तारीख, छह तारीख, सात तारीख और आठ तारीख। इसी में, इसी gap days में आपको सात और आठ को ना, सात और आठ को होली भी है। क्या बच्चों, होली भी है। तो इस साल आपको ये होली को करना है अवॉइड। अगर आपका अच्छा परसेंट आया, भाई अच्छा परसेंट आया, पंचानवे अगर परसेंट आया, तो हम आप क्या करोगे, एकदम चौड़ से अपने दोस्तों को, अपने फैमिली वालों को बताओगे कि मेरा सर 95 परसेंट आया हुआ है। अगर आपका कम परसेंट आया तो बताने में भी आपको दिक्कत हो गई। तो बच्चों इस साल आप क्या करो, होली को एकदम शांत तरीके से मनाओ, या फिर कोशिश करो कि बिल्कुल भी होली न मनाओ। अगले साल बिल्कुल अच्छे से मना लेना भाई, जब आप ग्यारहवीं में जाओगे तो अच्छे से होली मना लेना। इस साल बस होली को कर दो इग्नोर, ठीक है बच्चों। चलिए तो बच्चों यहां पर हमें देखने के लिए मिलता है कि सर हमारे पास है चार दिन। कितने दिन बचे हुए? चार दिन बचे हुए हैं, ठीक है बच्चों। अब इस चार दिन में आपको सोलह चैप्टर पढ़ना है। कितना? सोलह चैप्टर पढ़ना है। अब देखो यहां पर मैं दो लोगों की प्लानिंग बताने वाला हूं, दो लोगों का टाइम टेबल मैं शेड्यूलिंग करने वाला हूं। कौन कौन से सर दो लोग? तो पहला तो हो आप, पहला तो आप, आपकी प्लानिंग क्या होगी, आपकी प्लानिंग क्या होगी, इसके बारे में मैं पहले टाइम टेबल आपका सेट कर देता हूं, ठीक है। आप क्या क्या पढ़ोगे, कहां से पढ़ोगे, इन सारी चीजों के बारे में हम पहले डिस्कशन कर लेते हैं, फिर मैं अपनी प्लानिंग बताऊंगा। एक आपकी प्लानिंग क्या होगी, आप कितना पढ़ोगे, कहां से पढ़ोगे, इन सारी चीजों के बारे में मैं ही आपको बताऊंगा। और मैं क्या करूंगा, मैं आप लोगों के लिए क्या करूंगा, इसकी प्लानिंग के बारे में हम थोड़े से बाद में चर्चा करेंगे, ठीक है सर। यहां तक को हमने समझ लिया। अब देखो तो बच्चों यहां पर देखो आपके पास चार दिन शेष बचे हुए हैं, चार दिन आपके पास शेष बचे हुए हैं। और सर हमारे पास ना सोलह अध्याय है, कितने? सोलह अध्याय है। तो अगर मैं एवरेज निकालूं बच्चों तो आपको एक दिन में ना चार चैप्टर पढ़ना है। एक दिन में आपको बस चार चैप्टर पढ़ने के लिए मिलने वाला है। सर कैसे पढ़ पाएंगे, कैसे पॉसिबल है? बिल्कुल पॉसिबल होने वाला है, बस एक एक चीज को एकदम धैर्य से बनाकर सुनो, ठीक है। तो बच्चों अगर इसके हम और एकदम डीप में जाएंगे, इसके अगर और मैं एकदम डीप में जाना चाहूंगा तो हमें एक बात नजर आती है कि सर, कि सर एक दिन में ना हमारे पास 24 घंटे होते हैं। एक दिन बराबर कितना होता है बच्चों? 24 घंटा होता है। देखो बच्चों हम Maths वाले हैं इसलिए हम क्या करते हैं, सारी चीजों को एकदम मैं आपको लिख लिख कर बताता हूं। तो बच्चों एक दिन में आपके पास 24 घंटे होते हैं। अब आपको एक दिन में चार चैप्टर पढ़ना है। तो कोई भी बच्चा, कोई भी जो बच्चा है वो 24 घंटा तो लगातार नहीं पढ़ सकता। बच्चा क्या, दुनिया का कोई भी व्यक्ति जो है वो लगातार 24 घंटा नहीं पढ़ सकता। अगर वो पढ़ा तो अगले दिन वो हॉस्पिटल में भर्ती हो जाएगा। आपको परीक्षा की तैयारी करना भाई हॉस्पिटल वगैरह में भर्ती नहीं होना है। तो इसके लिए क्या चाहिए, आपकी सेहत अच्छी होनी चाहिए और सेहत को अच्छे बनाए रखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले तो सोना पड़ेगा। तो क्या करोगे, चलो आप मान लेते हो कि आप छह घंटा सोते हो। बिल्कुल एक स्टूडेंट लाइफ को, एक स्टूडेंट को ना हमेशा छह घंटा ही सोना चाहिए, न छह घंटे से कम और न ही छह घंटे से ज्यादा। तो चलो आप इस 24 घंटे में आपने छह घंटे सोने में निकाल दिए, तो अभी भी आपके पास 18 घंटे बच जाते हैं। 18 घंटे बच जाते हैं। तो बस सोना क्या काफी है? सोना बस काफी है सेहत को अच्छा रखने के लिए? नहीं, सेहत को अच्छा रखना है तो सेहत को आपको ध्यान देना पड़ेगा, खान पान में ध्यान देना पड़ेगा, अपने शरीर के साफ सुथरा में एकदम उसको एकदम अच्छे से रखोगे तभी तो आपका जो शरीर है स्वस्थ रहेगा। स्वस्थ शरीर रहेगा तभी तो आप अच्छे से पढ़ पाओगे ना। तो इसके लिए क्या जरूरी है, आपका नहाना खाना और आपका पढ़ना। तो बच्चों नहाने खाने में और थोड़ा बहुत घर के काम में, अगर मम्मी बोल दी कि बेटा थोड़ा सा टमाटर ले आओ, तो अगर आपने अगर मना किया तो ये तो गंदी बात है भाई। आपको बिल्कुल थोड़ा बहुत तो अपने घर का काम करना ही है, लेकिन ऐसा नहीं करना कि पूरा घर के ही काम में लग जाना है। थोड़ा बहुत घर का काम हो गया, पापा ने बोल दिया कि बच्चा ऐसा कर दो, तो बिल्कुल उस, उसको भी ऐसा कर देना है। तो बिल्कुल चलो मैंने छह घंटे और दे दिए आपको, छह घंटा आपके नहाने में खाने में थोड़े बहुत घर के काम में दे दिए। तो अट्ठारह में अगर हम छह घटा देंगे तो अभी हमारे पास बच्चों बच गए बारह घंटे। अब आपके पास कितने बच गए, बारह घंटे बच चुके। देखो मैंने चौबीस को कैसे कैसे तोड़ दिए हैं, बारह घंटे तो आपके निकल चुके, अब बच चुके हैं आपके पास बारह घंटे सिर्फ और सिर्फ बच चुके हैं। अब चलो मैं इस बारह घंटे में ना दो घंटे आपको दे देता हूं। दो घंटे में आप थोड़ा बहुत अपने दोस्तों से बात कर लो, बिल्कुल एग्जाम के टाइम में अपने दोस्तों से बात करनी है, थोड़ा बहुत आप अपने फैमिली वाले को दे दो, थोड़ा बहुत टहल लो, ठीक है। तो चलो मैंने दो घंटे और निकाल दिए, दो घंटे मैंने और निकाल दिए, तो अब आपके पास कितने घंटे बच गए सर, हमारे पास ना दस घंटे बच गए। क्या बच गए बच्चों, दस घंटे बच चुके हैं। देखो अब इस 10 घंटे में आपको एक सेकंड भी किसी को नहीं देना है। अगर किसी का, किसी लड़की का मैसेज आ गया है तो उसको भी रिप्लाई नहीं करना, रिप्लाई तो दूर, उसके मैसेज को सीन भी नहीं करना बच्चों। बस 10 घंटे ये आपका रिजर्व हो चुका, किसके लिए, आपके पढ़ाई के लिए। इसके अलावा आप कुछ भी काम नहीं करोगे। बाकी के अब घंटे को मैंने यहां पर अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया है। ये जो 10 घंटा मिला हुआ है वो केवल और केवल आपके पढ़ाई के लिए मिला हुआ है। तो इस बीच में बस आपको पढ़ाई और पढ़ाई के बारे में ही सोचना है, पढ़ाई का ही काम करना है, इसके अलावा कुछ भी काम नहीं करना है। तो ये आपकी प्लानिंग हो गई, ये सर आपकी प्लानिंग हो गई, ये तो हुई आपकी प्लानिंग, किसकी, आपकी प्लानिंग हो गई, ठीक है। तो सर हम 10 घंटा तो पढ़ लेंगे, लेकिन मुद्दा यह है कि सर हम क्या पढ़ें और कहां से पढ़ें। तो बिल्कुल थोड़ा सा धैर्य बना के रखे रहो, मैं हर एक चीजों को आपको एकदम से क्लियर करने वाला हूं, ठीक है। ये तो आपकी प्लानिंग होगी कि आपको दिन में, एक दिन में बिल्कुल आपको 10 घंटे पढ़ना है और 10 घंटे में आपके पास 4 अध्याय पढ़ने को है। कितने, 4 अध्याय आपको एक दिन में कंप्लीट करना, बिल्कुल सर कर लेंगे। अब देखो तो सर समझ तो आ गया कि हमें 10 घंटा पढ़ना है, अब मुद्दा यह है कि क्या पढ़ना है। तो अब मेरी प्लानिंग स्टार्ट होती है, मेरा शेड्यूलिंग स्टार्ट होता है। मैं अब आपको क्या देने वाला हूं, मैं आपको इस अंतिम प्रहार में क्या-क्या देने वाला हूं इसके बारे में अब हम बात करते हैं। देखो तो मेरी प्लानिंग क्या होगी, देखो यहां पर मैंने लिखा मेरी, दिखा है देखो तो बच्चों मुझे पता चल गया है कि सर आप एक दिन में ना 4 अध्याय पढ़ने वाले हो, एक दिन में 4 अध्याय पढ़ने वाले हो। तो मैं क्या करूंगा, रोज के रोज डेली डेली आपको 2 वीडियो दूंगा, डेली की डेली 2 वीडियो दूंगा। एक वीडियो जो मेरा आएगा वो आएगा सुबह के 6 बजे। कितने बच्चे आए, कितने बजे आएंगे बच्चों? ये सुबह के 6 बजे जैसे ही आप उठोगे अपने मोबाइल फोन को देखोगे तो मेरा वीडियो वहां पर दिखने वाला है सुबह के 6 बजे। एक वीडियो कब आएगा? सुबह के 6 बजे आएगा। एक जो वीडियो आएगा वो आएगा शाम के 6 बजे। कितने बजे बच्चों? शाम के 6 बजे नहीं बोलते, शाम के 4 बजे कर दो, ठीक है, शाम के 4 बजे। तो ये एक दिन में 2 बार मेरे वीडियो आएंगे, एक तो सुबह 6 बजे और एक अगला शाम के छह, 4 बजे आने वाला है। सर ये 2 वीडियो तो आएंगे, लेकिन इस वीडियो में रहेगा क्या? मुद्दा यह है कि सर इस वीडियो में आप क्या देने वाले हो। तो बच्चों इस वीडियो में मैं क्या करूंगा, जैसे मान लो कि 5 तारीख यानी कि कल की क्लास में आपको मैं सुबह 6 बजे, सुबह 6 बजे अध्याय 1 और अध्याय 2 यानी कि 2 चैप्टर का यहां पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूं। क्या करने वाला हूं बच्चों? इंपॉर्टेंट मैं क्वेश्चन देने वाला हूं। ध्यान रखना बच्चों, मैंने कहा है केवल और केवल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। सॉल्यूशन के लिए आगे आगे मैं बताने वाला हूं कि उसके सॉल्यूशन के लिए आप क्या करोगे, कहां से देखोगे, कहां से पढ़ोगे, ये चीज के बारे में मैं आगे बताने वाला हूं। यहां पर सुबह 6 बजे आपको क्या मिलेंगे, शुरू के 2 अध्याय का आपको क्या मिल जाएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे उस वीडियो के अंतर्गत, ठीक है। शाम के 4 बजे सर आप क्या दोगे, तो शाम के 4 बजे भी अगला जो 2 अध्याय होंगे, अगला जो 2 अध्याय होंगे, जैसे कि यहां पर मैंने अध्याय 1 और 2 को करा दिया, तो अगला जो आपका वीडियो आएगा शाम के 4 बजे, वहां पर अध्याय 3 और अध्याय 4 अगले 2 अध्यायों का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाला है। तो इस तरह से एक दिन में मेरे जाएंगे 2 वीडियो, एक दिन में मेरे कितने जाएंगे, 2 वीडियो जाएंगे, एक तो सुबह 6 बजे और एक तो शाम के 4 बजे, ठीक है। और सुबह 6 बजे वाले में 2 चैप्टर का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उसी तरह से शाम के 4 बजे वाले में भी आपको दो को-, दो अध्याय के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिलने वाले हैं। तो एक दिन में 2 वीडियो और 4 चैप्टर के आपको मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूं। तो अगर मैं हिसाब लगाऊं, अगर मैं हिसाब लगाऊं तो बच्चों यहां पर 4 दिन में टोटल आपको 8 वीडियो मिलने वाला है। टोटल 8 वीडियो आपको यहां पर मिलने वाला है और 16 के 16 अध्याय के, 16 के 16 अध्याय के आपको महत्वपूर्ण प्रश्न मिलने वाला है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां पर मिलने वाला है। एकदम सर यहां तक की बात क्लियर हो गई। तो मैंने बच्चों यहां पर कहा है important question, only important question, लेकिन सर पढ़ेंगे कहां से, आप तो बस क्वेश्चन देने वाले हो, पढ़ोगे कहां से? हाँ, अब इसके बारे में चलिए बात करते हैं। देखिए बच्चों, ये तो मेरी प्लानिंग होगी ना। चलो इसको भी मैं बॉक्स में पैक कर देता हूं, ठीक है। हर एक चीजों को एकदम बारीकी से समझना बच्चों, बिल्कुल इसको एकदम स्क्रीनशॉट लेकर रख लेना है, अपने मोबाइल फोन का इसको क्या बना लेना, वॉलपेपर बना लेना, ठीक है सर। यहां तक की कहानी हमें समझ में आ चुकी है। अब देखो सर, यहां पर तो आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाले हो, लेकिन मुद्दा यह है कि सर इसको पढ़ेंगे कहां से। चलिए अब इसके बारे में मैं बताता हूं। तो यहां पर देखो बच्चों, ध्यान देना, ध्यान देना कि यहां पर जो मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूं, यहां पर जो मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूं, इसको मैंने यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत मिशन 2023 के अंतर्गत करा दिया है। मैंने क्या किया है, मिशन 2023 के क्वेश्चन को और अच्छे से एकदम डीपली पढ़ा हुआ है, उसको एनालिसिस किया हुआ है और वहां से मैंने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सिलेक्ट करके रखा हुआ है, जिसको मैं आपको देने वाला हूं, बिल्कुल इसको देने वाला हूं, ठीक है। अब देखो, लेकिन अब आपको पढ़ना कैसे है। देखो बच्चों, हमारे पास दो प्रकार के बच्चे होते हैं। कितने प्रकार के सर? दो प्रकार के बच्चे होते हैं। यहां पर मैं आपको बता देता हूं, दो प्रकार के हमारे पास बच्चे हैं। देखो, पहला प्रकार का जो बच्चा होता है, पहला प्रकार के जो बच्चा होता है उसमें क्या होता है, उनके जो पेरेंट्स होते हैं परीक्षा के gap days में भी उनको मोबाइल फोन वगैरह अलाउ करते हैं। तो वो बच्चे बिल्कुल क्या करेंगे, यूट्यूब में जाकर मेरे पूरे प्ले लिस्टों को देख सकते हैं, मिशन 2023 को देख सकते हैं, हर एक चीजों को पढ़ सकते हैं, बिल्कुल उनके पेरेंट्स उनको अलाउ करते हैं, ये अच्छी बात भी है, ठीक है। लेकिन दूसरे प्रकार के बच्चे के पास क्या होता है, दूसरे प्रकार के बच्चे के पास क्या होता है कि उनके फैमिली वाले, उनके पेरेंट्स जो होते हैं परीक्षा के दिनों में उनको बिल्कुल भी फोन वगैरह नहीं देते, बोलते हैं कि बेटा तुम्हारे पास तो भाई स्टडी मटेरियल है, आपके पास तो नोट्स है, आपके पास तो बुक है, गाइड है, इससे पढ़ो ना, क्यों वीडियो देख रहे हो। तो उस बच्चे के लिए भी यहाँ पर सोल्यूशन मैं लाया हुआ हूं। तो दोनों प्रकार के बच्चों को मैंने ध्यान में रखकर ये अंतिम प्रहार का सीरीज लाया हुआ हूं। अब यहां पर क्या क्या मिलने वाला है, कैसे कैसे मिलने वाला है, चलो इस पर हम बात करते हैं। देखो, तो पहले प्रकार के बच्चे के लिए क्या करेंगे, यहां पर सुबह के 6 बजे और शाम के 4 बजे आपको दो वीडियो मिलेंगे। तो सुबह के 6 बजे अगर आपको शुरू के दो चैप्टर का मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिया, तो इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैंने करा कर रखा हुआ है, कहां पर, यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत करा कर रखा हुआ है। तो जब ये वीडियो अपलोड होगा ना, तो उसी के, उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको यूट्यूब सीरीज का जो मिशन 2023 का आपका जो लिंक है मैं आपको शेयर कर दूंगा, वहां पर आप जाकर डायरेक्टली उस अध्याय के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख सकते हो। ध्यान रखना बच्चों, जो मैं यहां पर क्वेश्चन देने वाला हूं उसी क्वेश्चन को आपको यूट्यूब में जाकर देखना है, बाकी क्वेश्चन को अवॉइड कर देना है, ठीक है। हाँ, अगर वो अवस्तुनिष्ठ प्रकार का प्रश्न है, एक नंबर वाला प्रश्न है, तो बिल्कुल आपको पूरे क्वेश्चन को देखना है। और अगर वो डिस्क्रिप्टिव टाइप का क्वेश्चन हुआ तो वही क्वेश्चन को आपको देखना है जो मैं यहां पर देने वाला हूं। तो ये तो बात हो गई पहले प्रकार के बच्चे के लिए जो यूट्यूब देखकर पढ़ना पसंद करते हैं, ठीक है। अब सर यहां पर ये वाले बच्चे कैसे करेंगे जिनके फोन में बिल्कुल भी फोन अलाउ नहीं है, घर में फोन अलाउ नहीं करते हैं, वो बच्चे कैसे करेंगे। अब देखो, इसका भी मैंने सॉल्यूशन लेकर आया हुआ है। तो देखिए यहां पर जो मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूं, यहां पर जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा उसका सॉल्यूशन उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो बिल्कुल वो बच्चे क्या करेंगे, अगर वो पेरेंट्स मेरा ये वीडियो देख रहे होंगे तो मैं उनसे कहना चाहूंगा कि दिन में बस दो ही टाइम उनको आप फोन दे दीजिए, एक तो सुबह के छह बजे और एक तो शाम के चार बजे। वो क्या करेंगे, दस दस मिनट मेरे वीडियो को देख लेंगे, वहां से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देख लेंगे और उसके, उसके सॉल्यूशन को पीडीएफ फॉर्म में जो यहां पर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा उसको डाउनलोड करके बिल्कुल वो बिना नेट चलाए बिना यूट्यूब देखे भी पढ़ सकता है। या फिर ज्यादा हुआ तो आप प्रिंट आउट करवा लेंगे, वहां से भी आप इसको इजिली पढ़ सकते हो। तो दोनों प्रकार के बच्चों को यहां पर प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है सर। अगर वीडियो देखकर आपको पढ़ना पसंद है तो वीडियो भी आपको मिल जाएंगे। अगर आपको बस सर हमको दे दो स्टडी मटेरियल, वहां से हम पढ़ लेंगे, तो वहां पर भी मैं आपको इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा, वहां से आप पीडीएफ के फॉर्म में उसको डाउनलोड करके इजीली पढ़ सकते हो। तो ये तो बात हो गई बच्चों मेरी प्लानिंग कि मेरी प्लानिंग में क्या होगी, मैं आपको डेली के डेली क्या करूंगा सर, दूंगा दो वीडियो। कितने? दो वीडियो दूंगा, ठीक है। एक तो सुबह के छह बजे और एक तो आएगा शाम के चार बजे, शाम के चार बजे आने वाला, यहां पर लिख लो शाम के चार बजे आने वाला, ठीक है, सेकेंड वीडियो। और एक वीडियो आएगा सुबह के छह बजे, यानी कि एक दिन में आपको चार अध्याय के मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूं। ये तो हो गई मेरी प्लानिंग और ये हो गई आपकी प्लानिंग। आपको डेली की डेली बिल्कुल बच्चों ईमानदारी दिखाना, दस घंटे पढ़ना है, यही वह समय जो अब आपको कुछ करके जाना है, ठीक है। तो अब आपको एकदम सीरियस हो जाना, Maths का पेपर है एकदम ताबड़तोड़ ताबड़तोड़ इसको सॉल्व करके आना है, बिल्कुल एकदम टेंशन फ्री हो जाइए, एकदम बहुत अच्छे से तैयारी आपकी होने वाली है। तो ये होने वाला हमारा स्टडी, हमारे प्लानिंग होने वाली है अंतिम प्रहार का। I hope ये हर चीजें आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब देखिए सर, यहां पर नौ तारीख को हम करेंगे रिवीजन, हम क्या करेंगे, रिवीजन करेंगे, ठीक है बच्चों, आप लोग करोगे रिवीजन, लेकिन मैं क्या करूंगा, मैं क्या करूंगा, मैं भी तो कुछ करूंगा ना। तो देखिए बच्चों, यहां पर जब आप रिवीजन करोगे दिन में, तो मैं क्या करूंगा, आपको एक यहां पर सैंपल पेपर देने वाला हूं। क्या करूंगा, एक सैंपल पेपर मैं देने वाला हूं। एक ऑलरेडी मैंने सैंपल पेपर देकर रखा हुआ है, एक और सैंपल पेपर मैं यहां पर आपको देने वाला हूं। तो आप नौ तारीख को शाम के छह बजे तक करोगे रिवीजन, और जैसे ही रात को पढ़ने के लिए बैठोगे तो आपको इस सैंपल पेपर को सॉल्व करना है, इस सैंपल पेपर को बिल्कुल सॉल्व करना है। तो ये रिवीजन तो आपकी प्लानिंग हुई, और मैं, मैं क्या करूंगा, मैं आपको सैंपल पेपर देने वाला हूं। नौ तारीख की सुबह छह बजे आपको बिल्कुल आपके स्क्रीन पर मेरा जो वीडियो मिल जाएगा, जिस पर मैं सैंपल पेपर को डिस्कशन करूंगा। ओनली उसमें क्वेश्चन रहेंगे, उसका सॉल्यूशन आपको खुद बैठकर घर में सॉल्व करना है, ठीक है सर। यहां तक कि भी हमने इसको समझ लिया। अब देखो सर आपने बोला था कि चार तारीख के बारे में भी कुछ बताओगे करके, तो चार तारीख का देखो, चार तारीख में मेरी प्लानिंग क्या थी कि मैंने आज आपको रणनीति बता दिया कि परीक्षा के इन gap days जो बचे हुए हैं, परीक्षा के जो gap days है, इसमें हम क्या-क्या पढ़ेंगे, कहां से पढ़ेंगे, ये तो मेरी बात होगी, मैंने अपनी प्लानिंग अपनी रणनीति बता दी। अब आप लोग क्या करोगे, तो बच्चों इस चार तारीख को कम से कम आपको दो घंटे पढ़ना है, बिल्कुल दो घंटे पढ़ना है। लेकिन सर हम अब क्या पढ़ेंगे, क्योंकि आप तो पांच तारीख से वीडियो देने वाले हो ना। तो बच्चों यहां पर देखो, यहां पर देखो मेरा जो एक वीडियो आया हुआ था sample paper, sample paper, तो मैंने जो सैंपल पेपर दिया हुआ है उसको बिल्कुल आप दो घंटा देख लो, पढ़ लो, समझ लो कि किस टाइप से क्वेश्चन आने वाला है, किस फॉर्मेट में क्वेश्चन आने वाला है, इसको एकदम डीपली अध्ययन कर लो, एकदम पढ़ लो दो घंटे में। फिर कल से हम क्या करेंगे, अपना अंतिम प्रहार का सेकेंड वीडियो आने वाला है सुबह के छह बजे, जहां पर मैं शुरू के दो चैप्टर का आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूं, उसके सॉल्यूशन भी मिल जाएंगे और उसको आपको अगर देखना है तो यूट्यूब सीरीज के अंतर्गत जाने के लिए, प्लेलिस्ट में जाने के लिए आपको वहां पर लिंक भी मैं शेयर कर देने वाला हूं। तो ये पूरी हमारी स्ट्रेटजी होने वाली है, पूरी हमारी प्लानिंग होने वाली है। अगर किसी भी तरह से आपके अगर मन में डाउट है, अगर किसी भी तरह के ख्याल आ रहे होंगे किसी भी तरह से, तो बिल्कुल बच्चों आपको कमेंट कर कर पूछ लेना है, मैं हर संभव प्रयास करूंगा उसका आंसर देने के लिए, ठीक है। तो चलिए बच्चों आज की इस क्लास को हम यहीं पर ओवर करेंगे, यहीं पर खत्म करेंगे। बिल्कुल यह चीजें आपको सारी चीजें क्लियर समझ में आ चुकी होगी। अगर कोई भी तरीके से आपको डाउट लगता है तो बिल्कुल कमेंट बॉक्स में कमेंट कर कर पूछ लेना है। अब जो मैंने सैंपल पेपर दिया हुआ था इससे पहले वाले वीडियो में, उसको आप जाकर अच्छे से पढ़ लो, समझ लो, और कुछ भी कंफ्यूजन लगता है तो उसको कमेंट कर कर पूछ लो। अगर वीडियो अच्छा लगता होगा तो बिल्कुल बच्चों लाइक कर देना है, कमेंट कर देना है और दोस्तों तक शेयर कर देना है। मैं मिलूंगा कल वाली क्लास में, तारीख पांच वाली क्लास में सुबह के छह बजे। तब तक के लिए thank you very much.